नमस्कार दोस्तों, 8 पीएम में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त dharmenderkanwari। Adampur उपचुनाव के नतीजे आ चुके हैं दोस्तों। भारतीय जनता पार्टी के भव्य बिश्नोई ने शानदार जीत दर्ज कर ली है और मंत्री बनने की तैयारी शुरू कर दी है। हालांकि भाजपा को उनको मंत्री बनाने के लिए अपने एक मंत्री को हटाना होगा और यहां तक की जो पॉलिटिकल यात्रा है दोस्तों, उसमें आप सबको सारी जानकारियां हैं। लेकिन भव्य बिश्नोई की जीत के साथ ही कई तरह के जो राजनीतिक सवाल उठ खड़े हो रहे हैं और उनमें से भी जो सबसे प्रमुख सवाल है कि क्या adampur की जीत के बाद 2024 में भारतीय जनता पार्टी Haryana में तीसरी बार सरकार जन बनाने जा रही है, ये सवाल बहुत महत्वपूर्ण है। और आज के इस वीडियो में हम इस सवाल का जवाब जानने की तो कोशिश करेंगे ही, साथ ही adampur उपचुनाव में भव्य बिश्नोई की जीत के बाद उनसे जुड़े कई सवालों के जवाब पर भी चर्चा करेंगे। और आप वीडियो के लास्ट तक बने रहें दोस्तों, क्योंकि सबसे जरूरी ये है कि आप पहले उन सवालों पर गंभीरता से चिंतन करें और उसके बाद अपनी राय कमेंट बॉक्स में दें, क्योंकि मेरा ये मानना है कि Haryana का हर आदमी खुद भी एक छोटा-मोटा राजनेता और पत्रकार तो है ही, भले ही पत्रकार चीजों को ज्यादा समझने का दावा करते हो, लेकिन आपसे ज्यादा नहीं हो सकते हैं। और अगर उपचुनाव से जुड़े सवालों के सिरों को हम पकड़ने की कोशिश करें दोस्तों, तो आपको 2014 के उपचुनाव में जाना पड़ेगा, जो जींद विधानसभा का उपचुनाव था। और इस उपचुनाव में हरिचंद मिड्ढा जी के बेटे कृष्ण मिड्ढा ने इनेलो से भाजपा में जाकर जीत दर्ज की थी और इसके बाद विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने 75 पार का नारा दिया था, लेकिन 40 पर अटकने के बावजूद जजपा के सहयोग से वो सरकार चला रहे हैं जो भी हमारे सामने है। इसके बाद 2019 जब आया था दोस्तों, और तब से लेकर अब तक 3 उपचुनाव हुए हैं। बड़ौदा में Congress, ऐलनाबाद में इनेलो और अब adampur में भाजपा की जीत हुई है। भाजपा के भव्य बिश्नोई जीते हैं। इसको दूसरे तरीके से समझने की कोशिश करें तो बड़ौदा में पहले भी Congress थी, बाद में भी Congress चुनेगी। उपचुनाव जो हुआ उसका नतीजा वही रहा, Congress के पास सीट थी, Congress के पास चलेगी। ऐलनाबाद में पहले भी अभय सिंह चौटाला थे, बाद में भी अभय सिंह चौटाला रही, इनेलो की एक की एक सीट रही। लेकिन adampur वो हलका है दोस्तों जहां पहले Congress का विधायक KuldeepBishnoi था, लेकिन अब भाजपा का विधायक भव्य बिश्नोई वहां से चुनाव जीता है, विधायक बना है। और चुनाव जीतने के बाद अगर आपने गौर किया हो तो मुख्यमंत्री Manohar Lal खट्टर ने ये कहा है कि जहां भी भाजपा की पहली बार सत्ता आई, इसके बाद दूसरी और तीसरी बार सत्ता में वो पहुंचे हैं और Haryana में इसको लेकर तैयारियां की जा रही हैं। इस बात के बहुत गहरे मायने हैं दोस्तों। और एक मायने में देखें तो मुख्यमंत्री Manohar Lal Haryana के सफलतम मुख्यमंत्री जो थे उनमें तो दर्ज हो ही गए हैं, क्योंकि Haryana की राजनीति में 3 लाल हुए हैं, चौधरी देवीलाल, चौधरी भजनलाल और चौधरी बंसीलाल।
अब चौथे हैं Manohar Lal, और आज के दिन दो लालों की जो संतानें हैं वो चौथे लाल जो Manohar Lal जी हैं उनके नारे लगा रही हैं, उनके झंडे तले हैं। देर सवेर तीसरे लाल की भी जो सियासत है वो उनके झंडे तले आने की उम्मीद है। हालांकि चर्चाएं चल रही हैं लेकिन खबर पुख्ता नहीं है, तो इस पर बात तभी करेंगे जब खबर पुख्ता हो जाएगी। और आज रणजीत सिंह चौटाला ने, जो चौधरी देवीलाल के बेटे हैं, इस सरकार में मंत्री हैं, निर्दलीय विधायक है, जनता टीवी पर चर्चा में कहा है कि आने वाले समय में लोग अपने नाम के पीछे लाल लगाने लग जाएंगे, क्योंकि Manohar Lal जी भी सफल मुख्यमंत्री बन चुके हैं। अब सवाल यह है कि भाजपा की जब एक और सीट बढ़ गई है तो क्या ये गठबंधन पर कोई बात आने वाली है, गठबंधन खत्म होने वाला है? तो दोस्तों मेरा जहां तक समझ है कि ये गठबंधन अभी चलता रहेगा, कम से कम इस पांच साल तो ये हिलने वाला नहीं है, क्योंकि गठबंधन रहना है या नहीं रहना है ये केवल Manohar Lal जी तय नहीं करते। अगर उनकी चलती तो ये गठबंधन होता ही नहीं। बहुत कुछ ऊपर से तय होता है भारतीय जनता पार्टी में, और फिलहाल वहां सब कुछ दुष्यंत चौटाला का ठीक चल रहा है। इस उपचुनाव में जीत का जो श्रेय है वो दुष्यंत चौटाला अपने सिर पर भी लेंगे, क्योंकि दो दिन तो वो चुनाव प्रचार में गए हुए थे। लेकिन कड़वी सच्चाई इसके साथ ये भी है कि अगर वो नहीं जाते तब भी भव्य बिश्नोई जो हैं वो उनको जीतना ही था, क्योंकि चुनाव पूरी तरीके से दो ध्रुवों में बट गया था। वहां पार्टियां असल में चुनाव नहीं लड़ रही थी, वहां पर लड़ रहा था चौधरी भजन लाल का परिवार, कुलदीप बिश्नोई और भूपेंद्र सिंह हुड्डा और उनके बेटे दीपेंद्र हुड्डा। कुलदीप बिश्नोई इस चुनावी नतीजे पर यह गर्व कर सकते हैं कि उन्होंने अपने बेटे को विधानसभा में भेज दिया है, और हुड्डा साहब अपनी हार के बावजूद अपनी पीठ थपथपा सकते हैं, क्योंकि चौधरी भजनलाल के गढ़ में उन्होंने एक बार फिर कुलदीप बिश्नोई को बहुत बड़ी चुनौती दी है। उल्टे वो दीपेंद्र हुड्डा की ब्रांडिंग इस चुनाव में करने में सफल रहे हैं। हालांकि जीतते तो बात कुछ अलग ही होती उनकी। और आम आदमी पार्टी के जो कैंडिडेट हैं वहां पर सतेंद्र सिंह, वो हल्के में रहते हैं, हल्के के लोगों के बीच रहते हैं, लेकिन इसके बावजूद लोगों ने उनको वोट नहीं दिया है। और इसके साथ ही आम आदमी पार्टी को भी क्लियर कट ये संदेश मिल गया है कि अभी Haryana में जो मतदाता हैं वो नई पार्टी को आजमाने के मूड में नहीं है, पुराने सिक्के अभी चलन में रहेंगे। इनेलो तीसरे नंबर पर रही है, उसके लिए भी इस चुनाव में गर्व करने लायक ये बात हो सकती है। आम आदमी पार्टी को उन्होंने चौथे नंबर पर धकेला है। हालांकि अब इनेलो को अपना अस्तित्व बचाने के लिए बहुत संघर्ष करने की जरूरत है। और अब एक सवाल ये भी है दोस्तों कि क्या भव्य बिश्नोई मंत्री बनेंगे? तो इसकी पूरी संभावनाएं हैं, लेकिन उनके लिए पहले Manohar Lal जी को अपने बने मंत्रियों में से एक को हटाना होगा, तब भव्य का नंबर आ सकता है। हालांकि उनकी कैबिनेट में कई सारे मंत्री ऐसे हैं जो बहुत अंडर परफॉर्म चल रहे हैं। दो तीन मंत्री तो दोस्तों ऐसे हैं जिनको उनके हलके से बाहर ही कोई नहीं जानता है। उनमें से किसी भी को भी हटा के भव्य बिश्नोई को लिया जा सकता है, क्योंकि adampur की जीत को मुख्यमंत्री Manohar Lal बड़े पैमाने पर भुनाने वाले हैं। उनके लिए बहुत बड़ा एक ये संजीवनी उनको मिली है 2024 के लिए।
जीत के बावजूद कुलदीप बिश्नोई को जरूर ये सबक इस उपचुनाव से लेना होगा कि adampur में उनकी जीत का जो मार्जिन है वो घटता जा रहा है, इसलिए वो जरूरी है कि वो लोगों के बीच रहें, जनता के काम करवाएं, तभी 2024 में फिर से वो यहाँ से चौधरी भजनलाल की विरासत को आगे बढ़ा पाएंगे। और अगर भव्य बिश्नोई को भारतीय जनता पार्टी ने मंत्री बनाया तो ये जिम्मेदारी फिर दोगुनी हो जाएगी, क्योंकि वोटर्स को उम्मीद है कि ये 26-27 साल का जो इंतजार उनको उन्होंने किया है उसका जो फल उनको मिला वो मीठा हो। और adampur तो दोस्तों बहुत कुछ करना वहां पर बाकी है। दो दर्जन गांव ऐसे हैं जहाँ पीने के पानी नहीं है, सड़कों के बहुत बुरे हाल हैं, बहुत पिछड़ा हुआ इलाका है। और इतने उसके बावजूद जब उन्होंने जिताया है और अब अगर आने वाले समय में उनके काम नहीं होते हैं तो सब्र का बांध दोस्तों टूट जाएगा। और अगर आप आंकड़ों को देखें तो 2019 विधानसभा चुनाव में तीस हजार वोटों से वहां से कुलदीप बिश्नोई जीते थे और भव्य ने सरकार रहते हुए BJP उम्मीदवार के तौर पर अब आधे वोटों में जीत दर्ज की है, जबकि 2019 में लोकसभा चुनाव लड़ने वाले जो तीनों उम्मीदवार थे, कुलदीप दुष्यंत चौटाला तो मन से ही कह चुके हैं, भव्य बिश्नोई, दुष्यंत चौटाला और बृजेंद्र तीनों एक ही पाले में खड़े थे, इसके बावजूद उनका जीत का मार्जिन वहां पे घटा है। इसलिए चौधरी भजनलाल परिवार को बहुत मेहनत करने की अब adampur में जरूरत पड़ेगी। और जब आप सरकार में होते हैं तब ये बहाना नहीं बना सकते कि मैं तो संघर्ष कर रहा था। और इसके साथ ही दोस्तों हिसार लोकसभा सीट पर भी उम्मीदवारी के रूप में चर्चा होगी और निश्चित तौर पर कुलदीप बिश्नोई का दावा दुष्यंत चौटाला की जो जजपा है उस पर भारी पड़ने वाला है। हालांकि जो बृजेंद्र सिंह है उनका और जो मेन फोकस रहेगा वो उचाना ही रहने वाला है। अगर जयप्रकाश जी की बात की जाए तो दोस्तों वो एक बार फिर से एक बड़े लड़ाका इस चुनाव में साबित हुए हैं। चुनाव को मजबूती से लड़ा, खूब अपने बयानों से चर्चा बटोरी और अगले चुनाव में adampur से लड़ूंगा, बेटा कलायत से लड़ेगा, ये कहकर वो वहां से निकल गए। और ये भी करीबन तय है दोस्तों कि हुड्डा साहब से उनकी बातचीत हो गई थी। उनका भी मुख्य मकसद कुलदीप बिश्नोई की तरह अपने बेटे को स्थापित करने का है, तो कलायत से टिकट वो अपने बेटे को दिलवा लेंगे। Congress पार्टी का जो कैंडिडेट है वो भी करीबन adampur से तय है कि आप जेपी वहां से लड़ेंगे। और अब मूल सवाल पर अगर हम लौटें तो 2024 में भी प्रदेश में भाजपा की सरकार बनने जा रही है, जो सवाल है तो मेरी समझ के अनुसार दोस्तों निश्चित तौर पर इस उपचुनाव में जीत का फायदा भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा। Manohar Lal खट्टर जी इस चुनाव में इसका फायदा उठाएंगे, लेकिन सरकार बनेगी या नहीं बनेगी इसके लिए इंतजार करना होगा दोस्तों, क्योंकि बहुत कुछ इस बात पर निर्भर करेगा कि जजपा के साथ वो मिलकर 2024 का चुनाव लड़ेंगे या अकेले चुनावी मैदान में जाएंगे।
जजपा का जो कोर वोटर है, जो कभी इनेलो का होता था, वो 2024 में जजपा का साथ देगा या नहीं देगा, इस बात पर बहुत कुछ निर्भर करेगा। और जो बचा हुआ समय अब सरकार का है दोस्तों, उसमें भारतीय जनता पार्टी जनता की तकलीफों को कितना कम कर पाते हैं मुख्यमंत्री Manohar Lal, इस पर भी बहुत कुछ तय करेगा, क्योंकि 10 साल में एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर बहुत बड़ा हो जाता है। 2024 के विधानसभा चुनाव से पहले तो 2024 के लोकसभा चुनाव भी होंगे, उनके नतीजे क्या रहेंगे Haryana की 10 लोकसभा सीटों में, कौन-कौन जीत रहा है, कौन पार्टी जीतेगी, उस पर भी 2024 डिपेंड करेगा। तो अभी राजनीति में बहुत फैक्टर हैं दोस्तों। एक ऐड आती है जिसमें कहते हैं कि क्या चल रहा है, तो फोक चल रहा है। Haryana में तो 24 घंटे राजनीति चलती है और उस राजनीति में पल पल स्थितियां बदलती हैं। जरूर adampur का उपचुनाव है, आज चौधरी भजनलाल परिवार के लिए बड़ा दिन है। भव्य बिश्नोई जैसे युवा राजनेता को Haryana की जनता अब देखेगी और हार्वर्ड में वो पढ़े लिखे हैं, तो निश्चित तौर पर adampur हलके की जो जनता है उसको हार्वर्ड के अनुभवों का फायदा उनका मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये 2024 तय कर देगा। लेकिन फिलहाल आज चौधरी भजनलाल परिवार के लिए एक बड़ा दिन है, वो जश्न मना रहे होंगे, उनके समर्थक मना रहे होंगे और मनाना भी चाहिए। लेकिन 2024 के लिए इंतजार करना पड़ेगा। adampur की जनता दो साल में ये देखेगी अब जो टर्म बचा हुआ है उसमें चौधरी भजनलाल परिवार कितना काम कर पाता है, क्योंकि 24 में ये कोई बहाना नहीं चलेगा कि हमारी सरकार नहीं थी, हम संघर्ष करते। 24 में तो आपको काम के बेस में ही चुनाव पर जाना पड़ेगा और भारतीय जनता पार्टी को 2024 से पहले के फैक्टर देखने पड़ेंगे, 2024 का लोकसभा चुनाव भी देखना होगा, तब जाकर 2024 की जो विधानसभा है दोस्तों वो स्पष्ट हो पाएगी। भूपेंद्र सिंह हुड्डा को अब ये देखना होगा कि इतने मेहनत करने के बावजूद वो adampur को नहीं जीत पाए हैं, तो ऐसी सीटों पर बहुत सारी ऐसी सीटें हैं जहां पर Congress संकट में रहती है या Congress नहीं जीतती, जो भाजपा जीतती है, उन पर वो किस तरह की रणनीति बनाते हैं। इस समय चुनावी दौर है दोस्तों और आज रिजल्ट आया है, 24 तक बहुत कुछ चलेगा। और इसके साथ ही मैंने जो बीच में जो बात कही थी कि आप खुद भी एक पत्रकार और राजनेता हैं, Haryana का हर आदमी बुद्धिक रूप से मैं समझता हूं राजनीति को बहुत अच्छी तासीर से समझता है। तो 2024 में किस पार्टी की सरकार Haryana में बनने जा रही है, अगर आपको कुछ आइडिया हो तो आप जरूर कमेंट करके बताएं दोस्तों। फिर मिलते रहेंगे राजनीतिक घटनाओं के साथ। शुक्रिया, नमस्कार।